नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel the Knowledge Plaza में। उम्मीद करता हूं आप लोग स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। तो जैसा कि आप लोग कमेंट कर रहे थे कि BSc फ़र्स्ट ईयर के पेपर्स के बारे में वीडियो बनाइए, तो इस वीडियो में आपके plant biochemistry के पेपर के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें आप लोगों के बहुत से डाउट रहते हैं कि पेपर कैसा आता है, कैसा पैटर्न रहता है इसका, कितने नंबर का होता है, कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कितने करने होते हैं। तो ये सब भी आपके डाउट इस वीडियो में क्लियर किए जाएंगे। तो जो लोग चैनल पे पहली बार आए हुए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय से पहुंच सकें। चलिए तो टाइम बिना वेस्ट किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोगों ने यूट्यूब पे सर्च भी किया होगा plant biochemistry के पेपर के बारे में, लेकिन ये आपको कहीं देखने को नहीं मिला होगा। पूरे यूट्यूब पे ये सारे पेपर्स कहीं भी आपको देखने को नहीं मिलेंगे। हमने भी पहले सर्च किया था लेकिन हमें भी कहीं ये पेपर्स देखने को नहीं मिले थे, तो हमने सोचा कि आप लोगों को इधर उधर ना भटकना पड़े, इसलिए आप लोगों को ये सारे पेपर्स इस चैनल पे प्रोवाइड किए जाएंगे। तो चलिए देखते हैं आपका plant biochemistry का पेपर। ये है आपका CSC University का पेपर है, ये department of agriculture biochemistry mid term exam. कौन सा है ये? mid term exam का पेपर है। यहाँ पे कलर चेंज कर लेते हैं पेंसिल का। mid term exam है। इसका कोड क्या है? ये कोड होता है इसका B S H one one two, elementary plant biochemistry पूरा नाम है इसका। ये देखो यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स इसके कितने, अट्ठारह। आपके जो mid term exam होते हैं वो तीस नंबर का होता है। कितने नंबर का होता है? तीस नंबर का होता है। उसमें अठारह नंबर का आपका डिस्क्रिप्टिव रहता है और जो बारह नंबर का होता है वो आपका ऑब्जेक्टिव होता है। बारह नंबर का ऑब्जेक्टिव होता है। आपके इसके लिए डिस्क्रिप्टिव के लिए टाइम कितना होता है, तो डिस्क्रिप्टिव के लिए आपको पचास मिनट का समय दिया जाता है और ऑब्जेक्टिव जो बारह होते हैं उसके लिए आपको दस मिनट का समय दिया जाता है। तो टोटल आपका एक घंटे का समय होता है mid term exam का। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये नोट में लिखा हुआ है, attempt any three question, each question carries equal marks. किसी किसी में तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किसी किसी में दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो तीन क्वेश्चन अठारह में तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ईच इक्वल मार्क्स का है, तो ये छः छः नंबर के क्वेश्चन हो गए। ये सारे आपके छः छः नंबर के क्वेश्चन हैं, जिसमें केवल दो क्वेश्चन करने होते हैं तो वो आपके नौ नौ नंबर के क्वेश्चन होते हैं। इसमें आपका फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, define the term protein, give the classification of protein on the basis of shape, structure and solubility, explain the secondary structure of protein. ये आपका सेकंड क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन, दो क्वेश्चन पूछे गए इसमें।
दो नहीं, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बन रहे हैं। पहले तो प्रोटीन को डिफाइन करना है, फिर क्लासिफिकेशन ऑफ प्रोटीन, प्रोटीन का classification on the basis of shape, structure and solubility, ये आपका दूसरा क्वेश्चन हो गया। And explain the secondary structure of protein, एक ही क्वेश्चन में आपके तीन क्वेश्चन हैं। तो ये आपका कितने नंबर का है, छः नंबर का है। सेकंड क्वेश्चन दिया हुआ है write the structure formula any six, इनमें से एनी सिक्स कोई भी छः का स्ट्रक्चर फॉर्मूला पूछा गया है। और ये आपका थर्ड क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं, इसमें से आपको केवल तीन क्वेश्चन करना है। थर्ड क्वेश्चन क्या है, थर्ड क्वेश्चन है define carbohydrate, give the classification. Carbohydrate को डिफाइन करना है, give the classification of derived monosaccharide with suitable structure and example. Fourth question क्या है, define the term amino acid, give the classification of the amino acid with suitable example, give the structure of essential amino acid. और फिफ्थ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, फिफ्थ क्वेश्चन में देखिए write short note any three, write short note any three, किन्हीं तीन पे शॉर्ट नोट लिखना है। Difference between reducing and non reducing sugar, optical activity, fibrous and globular protein और ज्वेटराइन, इन तीन में से किसी पे लिखना है। तो इन सब में से आपको केवल तीन क्वेश्चन करने होते हैं, सभी क्वेश्चन नहीं करने होते हैं। तो देख लीजिए आपका ऐसा ही पेपर आता है, ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है, सब आसानी से हो जाता है, थोड़ा पढ़ते रहिए। चलिए तो अब आपको नेक्स्ट पेपर कराएंगे। जितने भी पेपर हैं सारे पेपर आपको इसी चैनल पे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। तो जो लोग चैनल पे पहली बार आए हुए थे वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन प्रेस करेंगे ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय से पहुंच सकें। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर करें।